सब्सक्राइब किया है क्या कमेंट्स मिल रहे हैं आपके फ्रेंड्स और इंडस्ट्री फटेनिकी से सारे लोग यही बोल रहे हैं कि वेटिंग फॉर दिस मूवी बेसिकली ट्रेलर ने जो किरियेट किया है मैं भी आशर्ज चकीत हूँ कि इतना मुझे आशा हमेशा से थी लेकिन इतना अधिक मैंने भी आशा नहीं किया था काफी लोगों के फून आ रहे हैं काफी लोगों के मेसेज़िस आते हैं हर पांच मिट में मैं मेसेज़िस का जवाब देते रहता हूँ सारे लोग इस फिल्म के लिए इंतजार कर रहे हैं काफी बेशबरी से और 26 को और उसके बाद के वीक्स में हमें काफी अच्छा रिस्पॉंस मिलेगा कर दो थोड़ा आप प्रव आप थोड़ा अम उंभी के बारे में जानना चाहिए गाउद मिलेई norm Cake नि मो तोरच बारे में अगर बात हैं पूंधास मॉफभई प्राइघवमाजेआं जो यहाल मेरे खुद के गाउड की कहानी है ओर वहां से प्रेरित है बेसिकल्यी जो है वो मेरे गाउं से प्रड़ित है कहानी लेकिन कि हर एक कानी है जैसे गाउं विलॉपत होते जा रहे हैं दीरे दीरे यह उसकी दहानी है, in the name of modernity, in the name of development, in the name of smart cities, we are destroying our villages, यह जो city ideas लेकर हम गाउं में जाते हैं, और गाउं की जमीने खोद करके माइनिंग करते हैं, वहां से लोगों डिस्प्लेस करते हैं, जंगल हो जाड़ते हैं, पहाड़ काड़ते हैं, All these things are basically causing destruction in the society, village society, and with many issues come different problems. आपने बोल रहा हैं कि हमारे गाउंबविक्सित हो रहे हैं, कोई रिक्सित नहीं हो रहे हैं, वहां बहुत सारे ब्लेर काई तक हम्हां माँचित करना सदूक हैं कभी बच्चे उठाने के नाम पे, कभी बीफ के नाम पे, यह सब गाउं में सुनने को नहीं मिलता था, रेप्स की घटना है इतने गाउं से आ रही है, यह हो रहा है कि इनिसेंट विलिज मान इस ट्राइंग तो कौपी दे सिटी लाइफ स्टायल विदॉट फुली अंडर्स कि ओिए रेफ सब्सक्स ट्रीज मान इसदे लेगे और अभी हमने देहां कि अरे पा ँर्फ कॉली नी भी एप्छ नोर्गि कर ले अंग की काई तो वह स्चेने के चाहीं समय मान आच्छ, ऑप जा कि अमीएव यू हुच यह हो रहा है कि हमारे गाउं में हमारे शहरों में व हम चाहते हैं कि हर गाउं एक शहर बने कभी ये कोई कोई कोशिच नहीं करता है कि कोई शहर गाउं बने हम मैच बॉक्सेज क्रीट करना चाहते हैं हर जगा और इसको हम विकास का नाम देते हैं हम फैक्टरीज डालना चाहते हैं यह जो है वो चंद लोग हैं जिनको हम अमीर बनाते जा रहे हैं आपको तो पता है कि भारत की 1% उनपटेशन पोपिलेशन के पास जो है वो भारत की और मुंस 70% जो है वो पैसे हैं और ऐसेट्स हैं राकी के निस पोपिलेशन जो है यह जो है उन चन्द लोगों का एक अजेंड़े हैं जो पेश करते हैं कि हाँ smart cities बनाओ तब development होगा स्वच भारत लाओ और कौन से स्वच भारत गाओं हमारे गंदे थोड़ी है गाओं से स्वच क्या है वो योजना आप शहरों में लाओ ना गाओं को गाओं की qualities को लेकर के विकास की योजना हमें बनानी चाहिए और इन्ही सब बेसिकली जो गाओं फिल्म है वो इन्हीं दो भारत एक भारत जो गाओं में रहता है और एक भारत जो शहर में रहता है इनके बीच की दूरियां और इनके बीच के डिफरेंसे इनके बीच के मन मिलाप और इनके बीच के कॉन्फिक्ट्स इन समों को दरसाता है कि दोनों को अलग अलग आइडिया चाहिए तोनों को अलग अलग प्लान चाहिए और बेसिकली हमने बहुत सारा कॉमेडी रखा है फिल्म जो है वो इंटेटेमेंट से भरी हुई है जब आप गाउं देखकर बाहर निकलेंगे तो तब लगए गाउं से हम बाहर निकलेंगे जो पहली बार जब कोई गाउं से बाहर निकलता और शहर में आता है जो कल्चल शॉक लगता है वही होने वाला है आपके साथ जब आप थीएटर से बाहर निकलेंगे एक रियल दुनिया में आएंगे जब कोई भागता हुआ आपको पुश करके चला जाएगा और आपके चारों तरफ भागते हुए लोगाएंगे तो वह कल्चल शॉक लगए गाउ जो स्टोरी आपकी नीजी जिन्देगी से बहुत इंस्पाइड है आपने उसमें अपने जीवन में जो खटी है वह बहुत सारी इंसिडेंट डाला है कब आपने सोचाएं के ये इसका अध्यन किया पूरी दुनिया में जो गाउ है हर जिगह यही हो रहा है जो हमारा कम्यूनिटी बेस सोसाइटी था वो खटम होकर के इंडिविजुलिस्टिक सोसाइटी बनता चला जा रहा है गाउं में अब वैसे तेवार नहीं मनते जैसे मना करते थे गाउं में जो शाम में जो नुकडवाजी हुआ करती थी वो अब नहीं होते गाउं में आप कहानिया कोई नहीं सुनाता गाउं में लोरिया नहीं गाई जाती गाउं भी अब शहर हो गया है जहां पे मॉबाइल पे गाने बजते हैं लॉड़ स्पीकर चलते हैं एक नौईजी प्लेस हो और यह जर्नी मैं अपने गाउं की देखी है जब मैं बच्पन में था और आज उसे मैं काप्षर नहीं कर पाया तो फिर मैंने उन सारे इवेंट्स को लेकर के यह कहानी लेकी यह चालीस साल में जो जो घटनाये वी उसकी कहानी की कैसे मनी केम तो आर विलेज और विलेज देन सोल एंद आर नहीं को आप लिलेज do you, अगैरे नहीं जो जो बघता है और उसके अलावा काशी मूवी भी है शामन जोशी की बहुत अगल वाद वापस हैं और वह उसका मूवी अपको लगता है। नो 1 यह अभावी कौिकही है था काफी उनीक एक आनी यह कहानी जो यू यूनीक है, इसका कोई पारलल नहीं है और अ mesh हर एक की कहानी है, कोई भी अखूता नहीं है घर कोई एक बा UmaU साय काउनी कि ओने ओर वोलिय में एड़ राए्वार मोवीजी के लिए एक साथ खुलने के आए ये चब्यस को हम सब गाउँ चलें और अपनी संस्कृति को अपनी एंसेस्ट्री को हम जाने और देखें कि हमने क्या मिस्किया है इन चालिस पचास सानों में और अगर कुछ है उसमें से कुछ वापस जाने की कोशिश करें